सो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले ना एक रिक्वेस्ट है यार, जो लोग मतलब वीडियो देख रहे हैं ना, मतलब बहुत लोग वीडियो देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे यार, PLEASE SUBSCRIBE कर दीजिए यार। आप लोगों का सपोर्ट का बहुत ज़्यादा जरूरत है, आप लोग प्लीज़ एक एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा ना, काफ़ी ज़्यादा अंदर से मोटिवेशन फील होगा, तो एक एक सब्सक्राइब करके अपना भाई को हिम्मत दे दीजिए। तो गाइज आज का वीडियो में ना बेसिकली हम लोग बात करने वाले हैं, जी हाँ सीजन 9, मतलब आप लोग बोल सकते हैं 1.9 update के बारे में, या M9 बोल सकते हैं, जो हम लोगों का मंथ 9 का रॉयल पास आएगा, उसमें जो अपडेट में चेंजेस होने वाला है, क्या मतलब मैप आने वाला है, क्या चेंजेस होने वाला है, सारा कुछ आज आप लोगों को बताऊंगा। एंड सच में यार काफी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। मतलब एक ऐसा मैप आ रहा है ना, आप देख के मतलब ना इरेंगल मैप अपना छोड़ दीजिएगा कि यार इरेंगल से अच्छा तो ये मैप है। सच में मैं देखा ना यार, मैं खेला, मतलब इतना ज्यादा मजा आया और इतने सारे फीचर्स, मतलब यार दिल खुश हो गया। बस वीडियो को एंड तक देखते रहिए एंड चैनल पे नए होंगे तो चैनल को PLEASE SUBSCRIBE कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ जेन्युइन कंटेंट मिलता है। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं ना यहाँ हम लोग का 1.9 update में यहाँ पे एक न्यू मैप आने वाला है। जी हाँ, न्यू मैप हॉलीडे आइलैंड इसका नाम रहने वाला है। एंड इसका सबसे बेस्ट चीज आप लोगों को पता क्या लगेगा, इसका मतलब खूबसूरती आप देख के फिदा हो जाइएगा, मतलब इतना खूबसूरत यार, मतलब दिल खुश हो जाएगा, क्या ही सुंदर सा लग रहेगा, एकदम बीच वाला फीलिंग आएगा। एंड ये मतलब सबसे सुंदर तो सुंदर एंड सबसे छोटा मैप भी है। जी हाँ, सबसे छोटा मैप है। एंड यहाँ पे आप लोग सबसे बेस्ट देखिएगा आप लोगों को क्या क्या मतलब दिखता है। मैप एकदम छोटा रहेगा, तुरंत में खत्म हो जाएगा। एंड बस 31 बंदा, 31 बंदा ही यहाँ पे आप लोगों का एरोप्लेन में आएगा एंड 31 बंदा के साथ आप खेलिएगा। एंड ये पता है क्लासिक मैप में आएगा, ये रैंक मतलब आपका रैंक वाला, आप लोग यहाँ पे अपना ये भी कर सकते हैं, रैंक पुश भी कर सकते हैं, फ्रेंड के साथ भी खेल सकते हैं। एंड यहाँ पे और भी आप लोगों के बीच में ये बॉल वगैरह दिखता है, दिख रहा होगा ना, तो इसके साथ भी आप यहाँ पे खेल सकते हैं। एंड सेकंड फीचर से मैं बता देता हूँ, इसका सेकंड फीचर मतलब आप लोग क्रॉसबो जानते हो, क्रॉसबो कोई नहीं उठाता होगा, बट अभी ये अगर मैप आ गया ना, आप लोग क्रॉसबो जा जाके ढूंढिएगा कहाँ है क्रॉसबो, क्योंकि भाई एक्सप्लोजिव क्रॉसबो इसमें, मतलब यार क्रॉसबो में ना वो आप तीर निकालेगा उसमें आग लगा हो, मतलब आप घर उर भी जला सकते हैं एंड बंदा भी अंदर आएगा तो वो भी जल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ क्रॉसबो मैंने उठा लिया है। एंड यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, आपको क्रॉसबो में मतलब ये फायर वाला है, तो सिंपली आपको यहाँ पे जाना है, मतलब कोई भी हट वाला जैसे झोपड़ी वाले जगह में गए एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हट में मतलब मैं एम लगा रहा हूँ एंड देखिए आग पूरा लगा हुआ, भाई क्या खतरनाक लुक दिख रहा है। एंड इसके बाद मैं फायर करता हूँ एंड देखिए यहाँ पे पूरा आग लग जा रहा है, अरे फिर से और एक तो, तो देखिए पूरा यहाँ पे फायर हो जा रहा है, मतलब पूरा झोपड़ी यहाँ पे जल जा रहा है। तो काफ़ी डेंजर लग रहा है, ये हट सब जलाने में काफ़ी मदद करेगा एंड मतलब आप पूरा बंदे को बाहर निकालने में मजबूर कर जाएगा, पूरा मतलब वहाँ का ऊपर का मतलब कपड़ा ही उतार देगा पूरा घर का। एंड नेक्स्ट फीचर का बात करते हैं ना, इसका खूबसूरती का बात करते हैं, तो यहाँ पे ना सबसे बेस्ट तो यहाँ लगे पूरा बीच वाला लुक दिखेगा, साइड में यहाँ समुंदर जैसा पूरा पानी यहाँ रहेगा। एंड और भी आप जगह सब जाइएगा तो वहाँ पे आप लोगों को जगह जगह में आप लोगों को वो मिलेगा, स्विमिंग पूल होता है ना पुल वगैरह मिले तो काफी सुंदर लगा। एंड लूट तो भर भर के लूट भी यहाँ पे मिलने वाला है ये लोकेशन में। इसके बाद जो मेन फीचर जो सबसे ज्यादा पसंद आया, यहाँ पे एक न्यू बाइक मिलेगा हम लोगों को। जी हाँ, यहाँ पे बाइक मिलेगा एंड बाइक का लुक देखिए, मतलब भाई देख सकते हैं ये फोर व्हीलर वाला बाइक रहने वाला है। एंड मतलब आप बोल सकते हैं इसको माउंटेन बाइक भी बोल सकते हैं। एंड इसका लुक देखिए, एंड ये काफी फास्ट चलने वाला है एंड आपको काफी मजा आएगा, लुक भी रहेगा एंड पूरा मतलब कंफर्टेबल आपका, मतलब यहाँ जल्दी पलटी भी नहीं होगा। तो ये काफी स्पीड में चलेगा एंड इसका लुक देख सकते हैं क्या ओपी लग रहा है। एंड मैं चलिए एक और या इसका सामने बाइक रखता हूँ एंड उसके बाद इसका लुक देखिएगा। तो ये देख सकते हैं दोनों बाइक का यहाँ पे इतना साथ में लुक कितना खतरनाक लग रहा है एंड मस्त बाइक। एंड और भी नया व्हीकल्स आने वाला है ये मैप के अंदर। एंड नेक्स्ट फीचर का बात करते हैं, यहाँ पे सबसे बेस्ट यहाँ पे लगे एक शॉर्ट गन। जी हाँ, शॉर्ट गन भी बहुत लोग नहीं उठाते हैं ना, अब सब कोई उठाएंगे क्योंकि यहाँ पे गुम्मा से यहाँ पे आप लोग सब कोई को उड़ा सकते हैं। क्योंकि यहाँ आप देखिए यह शॉर्ट गन का यहाँ देखिए कितना ज़्यादा डैमेज, मतलब एक एमओ में आप बंदा को फिनिश कर सकते हैं, एक एमओ बस। आप देखिए दूर से भी मारिएगा ना एक एमओ, एक एमओ मतलब ओम का जैसा टक्कर यहाँ पे दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका लुक कुछ देखिए, यहाँ पे आपका ये शॉर्ट गन का लुक कुछ ऐसा दिखेगा, मतलब पुराना टाइप का एकदम वहाँ जो गन रहता है ना पुराना मूवी वगैरह में जैसा रहता है उस टाइप वाला लुक दिख रहा है, एकदम लंबा सा। एंड यहाँ पे अब मैं फायर करके दिखाता हूँ क्योंकि यहाँ बोट सब बहुत सारे हैं, चलिए बोट को मैं मार के दिखाता हूँ। एंड यहाँ देखिएगा, अरे देखिए एक गोली में यहाँ बंदा फिनिश, मतलब काफी ज्यादा पावरफुल ये शॉर्ट गन भी होने वाला है। तो क्रॉसबो एंड यहाँ पे ये शॉर्ट गन मतलब दोनों ऐसा ऐड हो गया कि आप लोग मतलब अपना ऑटो गन आप लोग छोड़ दीजिएगा इसके चलते। एंड इसके बाद जो फीचर है, अगला फीचर, मतलब आप लोग यहाँ पे मॉन्स्टर ट्रक तो आप लोग देखे होंगे एंड मॉन्स्टर ट्रक आप लोग बहुत सारे गेम्स में भी खेले होंगे एंड शायद हम लोगों के लिविक मैप के अंदर भी मिलता है। तो यहाँ पे मॉन्स्टर ट्रक भी आ गया, भाई क्या हेवी लग रहा है लुक। एंड इसमें आप चल आ मतलब ये भी आप यूज कर सकते हैं एंड काफी खतरनाक लुक दिख रहा है, क्या चक्का का साइज एंड सारा कुछ आप देख सकते हैं। ये अपना मॉन्स्टर ट्रक, जी हाँ, ये भी हम लोगों का यहाँ पे 1.9 update के साथ यहाँ ऐड हो जाएगा यहाँ गेम के अंदर। एंड ये भी आप यहाँ ये मैप में इंजॉय करने वाले हैं। एंड मैप तो इतना छोटा सा रहेगा कि तुरंत में आपको लगेगा खत्म हो गया, क्योंकि 31 बंदे बस रहेंगे एंड आपको हटा देंगे तो बस 30 बंदा अलग से रहेंगे। एंड इसके बाद एक और फीचर है, जंगल वाला फीचर। जी हाँ, आप मतलब जिप लाइन जो होता है ना, डायरेक्ट एक जगह से दूसरा जगह आपको जाने के लिए जो काम आता है, तो वो भी यहाँ मिलेगा। चलिए मैं करके दिखाता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं कोई भी ब्रिज से आप एक जगह से दूसरा जगह जाने चाहते हैं तो वहाँ पे आपको जिप लाइन मिलेगा। आप बस वहाँ सिंपल आप सामने वहाँ खड़ा रहिएगा एंड यहाँ पे आपको बस एक ऑप्शन मिल जाएगा, उसको आप क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करिएगा आप बस एक लोकेशन से दूसरा लोकेशन में एकदम ईजिली चल जाइएगा। एंड क्या एनिमेशन के साथ जाता है, मतलब देखने में क्या मस्त फील आएगा। एंड फिर से आप दोबारा भी नीचे से भी ऊपर आप जा सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ। एंड काफी मस्त एनिमेशन इसके साथ दिया गया है। एंड अब बात करते हैं मंथ नाइन का रॉयल पास। आप लोग अभी बहुत लोग सर्च कर रहे हैं मंथ नाइन का रॉयल पास, तो एक चीज बोलना चाहूंगा यार, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। मंथ एट का रॉयल पास अभी पूरा कंप्लीट नहीं आया एंड मंथ एट का भी रॉयल पास का Leaks एकदम कंफर्म जो रहता है ना वन टू फिफ्टी आरपी का सारा रिवार्ड, वो भी मैं बहुत जल्द यही चैनल पे दिखाने वाला हूँ।
एंड आप लोगों का ये जो 1.9 update का मैंने जो फीचर्स दिखाया है, ये हम लोगों का 1.9 update कब तक आएगा बहुत लोग पूछेंगे। तो मुझे जहां तक लग रहा है ना 15 मार्च तक हम लोगों का bgmi के अंदर यहाँ पे 1.9 update भी आ जाएगा। तो उम्मीद करूंगा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते कोई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल और जय हिंद।